स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज का हमारा टॉपिक है राज्य का विधानमंडल। आज हम जानेंगे कि विधानमंडल का क्या कार्य है, इसके कितने सदन हैं और इसके कितने अंग हैं। सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में कवर की हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो बेल है उस पर ऑल प्रेस ज़रूर कर लें। पहले हम चार्ट से समझेंगे, उसके बाद मैं वर्ड टू वर्ड समझाऊंगी ताकि आप किसी भी पुस्तक को उठा के पढ़ें खुद से तो आपको सारी चीज़ें आराम से समझ में आ जाएं। देखिए, विधानमंडल को ही हम राज्य की विधायिका भी कहते हैं। विधायिका मतलब विधि, विधि कानून बनाना, ठीक है। तो कोई बिल आते हैं तो वो विधानसभा और विधान परिषद में पेश होते हैं और यहाँ पर पारित किए जाते हैं। उसके बाद जब वो कोई बिल यहाँ पारित हो जाता है, काफ़ी हंगामा के बाद, आप देखते हैं ना टीवी में हंगामा हो जाता है, बिल फाड़ देते हैं टेबल के पास जाकर, ये सारी चीज़ें होने के बाद, लंबी लंबी चर्चाएं होने के बाद एक बिल कानून का रूप तब लेती है जब राज्यपाल जी उस पर अपनी मुहर लगाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आए, इसलिए इसको राज्य की विधायिका कहते हैं क्योंकि यहाँ पर बिल पेश होते हैं, ठीक है, बिल पेश होते हैं, इसलिए इसको विधायिका कहा जाता है। बाकी जो राज्यपाल है ये कार्यपालिका में आते हैं क्योंकि इसका कार्य होता है उस पर मुहर लगाना और उसको एक कानून का रूप देना, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। देखिए बच्चों, विधानमंडल के तीन अंग हैं, जैसे राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, अंग हैं ये तीनों। लेकिन अगर सदन की बात करें तो सिर्फ दो सदन होते हैं, वो है विधानसभा और विधान परिषद। विधान परिषद हर राज्य में नहीं है, ये कंपलसरी बिल्कुल नहीं है, चाहो तो इसको स्थापित करिए वरना ना करें, ठीक है। विधानसभा और राज्यपाल हर राज्य के लिए कंपलसरी है और होना ही चाहिए वहाँ के राज्य सरकार को चलाने के लिए, ठीक है। आपको ये समझ में आया? राज्य सरकार उसको चलाने के लिए कार्यपालिका, विधानपालिका और वहाँ की न्यायपालिका, ठीक है। वैसे न्यायपालिका तो स्वतंत्र है, लेकिन कार्यपालिका और विधानपालिका, ठीक है, ये भी अंग आते हैं सरकार के। वो मैं आपको समझा चुकी हूँ, एक अलग से वीडियो मैंने बनाई थी, सारी चीज़ें कंपेयर करके बता दी थी। भारत सरकार, राज्य सरकार, दोनों को चार्ट से मैंने कंपेयर करके समझा दिया था, तो जो बच्चे देख चुके हैं उनको समझ में आ रहा होगा कि कार्यपालिका क्या है और विधायिका, जिसे हम विधानपालिका भी कहते हैं, वो क्या है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, मैं राज्यपाल पढ़ा चुकी हूँ और इसके ऊपर एमसीक्यूज भी कवर करवा चुकी हूँ। देखिए, राज्यपाल या तो एक राज्य का बनता है या फिर एक से दो राज्य का भी बन सकता है। ध्यान रहे, हर राज्य में बच्चों, हर राज्य में राज्य सरकार होती है, लेकिन उस राज्य में जो राज्यपाल नियुक्त किया जाता है ना राष्ट्रपति जी द्वारा, वो कभी भी उस राज्य का निवासी नहीं होता है। जैसे मध्य प्रदेश का, ठीक है, हमारे मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश से हूँ इसलिए हमेशा एमपी का ही एग्जाम्पल ले लेती हूँ। देखिए मध्य प्रदेश का जो राज्यपाल है वो यहाँ का निवासी नहीं है, वो अदर स्टेट का निवासी है, ठीक है। जब भी चुना जाएगा अदर स्टेट का ही निवासी होगा एक दूसरे स्टेट का राज्यपाल, ठीक है। बाकी विधानसभा विधान परिषद में तो वहीं के मेंबर्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए राज्यपाल हमने ये समझ लिया। उसके बाद जो विधानसभा होती है बच्चों, ये हर राज्य में कंपलसरी है क्योंकि यही निर्माण करती है विधायिका का, ठीक है। तो 500 तक मेंबर्स हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, और 60 से ज़्यादा रखना चाहिए, उससे कम नहीं, ठीक है। ठीक उसी तरह से विधान परिषद अभी छः राज्यों में है, पहले सात में थी, क्योंकि हमारा जम्मू कश्मीर अब एक केंद्र शासित प्रदेश में आ चुका है, इसलिए उसकी विधान परिषद को भंग कर दिया, क्योंकि सरकार ने साफ कहा है विधान परिषदें कभी भी केंद्र शासित प्रदेश में नहीं होती हैं, ये सिर्फ और सिर्फ राज्यों में हो सकती है, चाहो तो, ठीक है। अब देखिए विधान परिषद के जो मेंबर्स हैं, मान लीजिए विधानसभा में 300 मेंबर हैं तो उसका जो वन बाई थ्री निकलेगा, ठीक है, जो वन बाई थ्री निकलेगा उतने ही मेंबर विधान परिषद में हो सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन कभी भी 40 से कम नहीं होंगे, 40 से ज़्यादा ही रखना है, ठीक है। ये एक स्ट्रक्चर आपको समझ में आया। अब देखिए राज्यपाल बनने के लिए उम्र 35 वर्ष होनी चाहिए, विधानसभा के मेंबर बनने के लिए 25 और विधान परिषद का मेंबर बनने के लिए उम्र 30 होनी चाहिए, ठीक है। ये मैंने आपको समझाया था, मैं मुख्यमंत्री भी समझा चुकी हूँ बच्चों, मुख्यमंत्री की जो मंत्री परिषद है उसे भी समझा दिया और एमसीक्यूज भी कवर करवा दिए। ध्यान से सुनिएगा बच्चों, जो राज्यपाल जी हैं, क्योंकि इनके कंधे पे बहुत सारे भार हैं, इनको बहुत सारे कार्य करने हैं, लेकिन ये खुद नहीं कर सकते, इनको ज़रूरत पड़ती है सलाह की। इतना बड़ा राज्य चलाना है तो सलाह तो चाहिए, तो सलाह के लिए हमारे मुख्यमंत्री हैं और ये जो हमारे मुख्यमंत्री हैं इनको भी सलाह देने के लिए इनका मंत्री परिषद है, ठीक है। ध्यान रहे बच्चों, राज्यपाल मुख्यमंत्री जी की नियुक्ति करते हैं, मुख्यमंत्री जी के कहने पर ये एक लिस्ट प्रोवाइड कर देते हैं राज्यपाल जी को और उसमें बहुत सारे नाम लिखे रहते हैं जो मंत्री परिषद के मेंबर्स बनेंगे, ठीक है। मतलब मुख्यमंत्री जी की सिफारिश पे ही राज्यपाल जी मंत्री परिषद के मेंबर्स को नियुक्त करेंगे, लेकिन राज्यपाल जी मुख्यमंत्री उसी व्यक्ति को बनाते हैं जो विधानसभा के बहुमत दल के जो नेता होते हैं, ठीक है। चलिए, वैसे मैं समझा चुकी हूँ जब मैंने मुख्यमंत्री आपको बताया था। आज जो हम जोर देंगे वो सिर्फ विधानमंडल पर देंगे, ठीक है। ये चीज़ें भी पढ़ने के लिए मिलेंगी उसमें, लेकिन विधानमंडल के पास क्या पावर है, अब उसको वर्ड टू वर्ड समझेंगे ताकि आप किसी भी पुस्तक से पढ़ें तो आपको ये सब समझ में आ जाए, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा बच्चों, संविधान के अनुच्छेद 168 में लिखा हुआ है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल का प्रावधान किया गया है जो राज्यपाल तथा एक या दो सदनों को मिलाकर बनता है। बच्चों ध्यान रहे, विधानमंडल हम किसे कहते हैं? जिसमें एक राज्यपाल होते हैं और उसमें या तो विधानसभा होती है या फिर विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद भी होती है। इस पूरे स्ट्रक्चर को हम विधानमंडल कहते हैं, जैसे मैंने अभी बताया। वर्तमान समय में सिर्फ छह राज्यों में ही दो सदनों की व्यवस्था की हुई है, जिसे द्विसदनीय भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। यहाँ पर इन छह राज्यों में विधान परिषद की भी व्यवस्था की रखी है। इसके अलावा राजस्थान, असम, उड़ीसा को इन्होंने भारत की संसद ने अपने स्वयं के विधान परिषद को बनाने की मंजूरी दे दी है। देखिए, अगर विधान परिषद बनानी है तो इसमें परमिशन लेनी होती है भारत की संसद की। ठीक है, तो बाद में कभी राजस्थान, असम और उड़ीसा यहाँ पर भी आपको विधान परिषद के बारे में पढ़ने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, देखिए राज्य विधानमंडल के दो सदन हैं, मैंने बता दिया है, जैसे विधानसभा और विधान परिषद। बच्चों ध्यान रहे, विधानसभा को निचला सदन भी कहा जाता है, विधान परिषद को उच्च सदन भी कहते हैं। अब देखिए विधानमंडल की शक्तियां तथा कार्य, क्या पावर है विधानमंडल के पास। राज्य विधानमंडल को राज्य सूची के विषय पर विधि बनाने का अन्य अधिकार प्राप्त है। देखिए मैंने आपको बताया था जो हमारी केंद्र सरकार है, है ना, जिसे हम भारत सरकार कहते हैं, वो केंद्र सूची पर विषय पर वो कानून बनाती है। और राज्य जो है, राज्य सरकार ये हमेशा राज्य सूची के विषय पर ही क्या बनाती है, कानून बनाती है। मैंने अनुसूची सेवन वाली पढ़ाई थी आपको, उसमें लिखा हुआ है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार किस पर कानून बनाती है। ठीक है, दोनों के अलग अलग विषय हैं बच्चों, ध्यान रहे, दोनों के अलग अलग विषय है। जो केंद्र सरकार, जो हमारी भारत सरकार विधि बनाती है ना, विधि वो पूरे देश में लागू होती है, लेकिन जो राज्य विधानमंडल द्वारा किसी राज्य सरकार द्वारा अपने ही राज्य में कानून जो बनाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसी राज्य के लिए होता है, पूरे देश के लिए नहीं होता है। इस तरह से ये दो सरकारें मिलकर हमारे देश को चला रही हैं, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। ठीक है, समझ में आ गया। और किस विषय पर ये कानून बनाएगी, अनुसूची सेवन्थ में लिखा है और उसको मैं डिटेल में समझा भी चुकी हूँ। देखिए राज्य विधानमंडल को समवर्ती सूची के विषय पर भी कानून बनाने का अधिकार है। समवर्ती सूची मतलब कि अब ये एक ऐसी सूची है बच्चों जिसमें राज्य सरकार भी बना सकती है कानून और साथ ही साथ हमारे भारत सरकार भी बनाती है कानून। ठीक है, समवर्ती सूची में ऐसे कुछ विषय भी लिखे हुए हैं। अब देखिए जो समवर्ती सूची है उसके किसी विषय पर, है ना, कोई भी विषय है उठा है, अगर उसमें कानून बनाना चाह-, चाहते हैं तो उस विषय पर राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों पर उसी विषय पर केंद्र संसद द्वारा बनाई गई विधियों से विरोध होता है तो केंद्रीय संसद द्वारा बनाई गई विधियां ही मान्य होगी। इसका मतलब समझिएगा, जो समवर्ती सूची है, देखिए राज्य सूची पे तो राज्य विधानमंडल कानून बना रहा है, केंद्र जो है केंद्र सरकार जो है हमारे केंद्र संसद जो बना रही है कानून, वो केंद्र सूची पे बना रही है, लेकिन जो समवर्ती सूची है उस पर राज्य का विधानमंडल भी बना लेगा, संसद भी बना लेगा, दोनों कानून बना लेंगे। जब दोनों कानून बना लेते हैं तब अगर जो विधानमंडल ने कानून बनाया अगर उसका विरोध करती है केंद्र की संसद, तो ऐसे में जो केंद्र की संसद ने कानून बनाया है उसको ज़्यादा मान्यता मिलेगी। ठीक है, आप समझ गए, क्योंकि हमारी भैया बड़ी सरकार तो वही है, भारत की सरकार, उसको मानना पड़ेगा राज्य सरकार को भी, है ना। देखिए नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल द्वारा समवर्ती सूची के विषय पर बनाई जा, जाती गई ऐसी विधि जिसे राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रखा जाता है और राष्ट्रपति उस पर अपनी स्वीकृति दे देता है, तो ऐसी विधि संसद द्वारा बनाई गई विधि के विरुद्ध होने पर भी अवैध नहीं होती है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल को चुनाव से संबंधित भी कुछ शक्तियां प्राप्त है। चुनाव के संबंध में भी राज्य विधानमंडल के हाथ में पावर है, जैसे विधानसभा और विधान परिषद के सदस्य जैसे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, सभापति और उपसभापति का चुनाव ये खुद कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर संसद की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। राज्य जो विधानमंडल है उसमें जो बच्चों विधानसभा होती है उसको भी कमांड करने के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए उसमें एक अध्यक्ष होता है और उपाध्यक्ष होता है। ठीक उसी तरह से विधान परिषद में भी सभापति भी होता है और उपसभापति भी होता है। इनका चुनाव करने के लिए राज्य विधानमंडल स्वतंत्र है, इसको परमिशन की जरूरत नहीं है संसद की कि मैं किसको बनाऊं किसको नहीं बनाऊं। ठीक है, देखिए आगे, विधानसभा विधानसभा को चुनाव संबंधी कुछ ऐसी और शक्तियां प्राप्त है, जैसे विधानसभा के निर्वाचित जो सदस्य हैं ना, वो राष्ट्रपति के चुनाव में भी भाग लेते हैं। आप जानते हैं ना राष्ट्रपति जी का चुनाव कैसे होता है, मैंने पढ़ाया था आपको। निर्वाचित सदस्य होते हैं संसद के, जो लोकसभा राज्यसभा दोनों के निर्वाचित, सिर्फ निर्वाचित, मनोनीत नहीं। और वही विधानसभा जो होती है राज्यों में, उसके भी सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित, मनोनीत नहीं, सारे निर्वाचित सदस्य मिलके हमारे राष्ट्रपति जी का चुनाव करते हैं। ठीक है, इसके अतिरिक्त राज्य विधानसभा के सदस्य राज्य के विधान परिषद के भी एक तिहाई सदस्यों का चुनाव करते हैं। राज्य विधानसभा के जो सदस्य हैं, जितने भी मैंने एग्जाम्पल से भी आपको बताया, उसका एक तिहाई सदस्य ही विधान परिषद का मेंबर बनता है। तो जो भी वो मेंबर बन रहे हैं उसका चुनाव भी विधानसभा के द्वारा ही किया जाता है। ठीक है, उनके सदस्य द्वारा। देखिए, विधानसभा के सदस्यों को अपने बहुमत से पारित संकल्प द्वारा सदन के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को उसके पद से भी हटाने की शक्ति प्राप्त है। बच्चों सेम प्रोसेस है जैसे हमने लोकसभा में पढ़ा है ना, सुनिए, लोकसभा विधानसभा कॉपी है, ठीक है, वैसे राज्यसभा और विधान परिषद कॉपी है एक दूसरे की। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, इसी प्रकार विधान परिषद के सदस्य भी अपने बहुमत से पारित संकल्प द्वारा सदन के सभापति तथा उपसभापति को पद से हटा सकते हैं। ये अपने, ये जो इनके अध्यक्ष हैं, ठीक है, मतलब जो इनको जो मॉनिटरिंग करने वाले ना, जैसे देखिए विधान परिषद की बैठक बैठी है तो उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? सभापति, और सभापति नहीं है तो उपसभापति। ठीक उसी तरह से विधानसभा की अध्यक्षता कौन करेगा? उसका अध्यक्ष, अध्यक्ष एब्सेंट है तो उपाध्यक्ष। तो इनको ये बनाते भी इसी पद पर हैं सब मिलकर लोग, और ये चाहे तो उसको पद से हटा भी सकते हैं वही सारे लोग। ठीक है, ये लिखा है इसमें। चलिए नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल को कार्यपालिका पर नियंत्रण की शक्ति प्राप्त है। मैंने आपको बताया था जब मैं कार्यपालिका न्यायपालिका पढ़ा रही थी तो दोनों एक दूसरे को नियंत्रित करती हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे को कमांड करती हैं। नेक्स्ट, राज्य, देखिए राज्य विधानमंडल को ही बच्चों विधान पालिका भी कहते हैं राज्य की, है ना। तो राज्य की जो विधान विधायिका है, विधान पालिका है, वो कार्यपालिका को नियंत्रित नियंत्रित करती है और कार्यपालिका ही विधान पालिका को भी नियंत्रित करती है। देखिए राज्य मंत्रिपरिषद विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। यदि विधानसभा मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो ऐसे में पूरी मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। मंत्रिपरिषद में जो मेंबर होते हैं, सुनिएगा, वो विधानसभा और विधान परिषद दोनों के मेंबर्स को मिलाकर बनती है मंत्रिपरिषद। उसके मेंबर्स से उतने ही होंगे जितने विधानसभा के मेंबर है, उसका सिर्फ पंद्रह प्रतिशत। तो ध्यान रहे, अगर किसी एक भी मंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ जाता है तो ऐसे में पूरी की पूरी मंत्री परिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है और ये पूरी तरह से उत्तरदायी होती है किसके, अब ये विधानसभा के प्रति। ठीक है, देखिए इसके अतिरिक्त विधानमंडल द्वारा प्रश्नों, चर्चाओं और स्थगन प्रस्ताव जैसी युक्तियों के माध्यम से भी मंत्री परिषद पर नियंत्रण रखा जाता है। भारतीय संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान भारतीय संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान भी हैं जिसमें संशोधन करने के लिए आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों का अनुसमर्थन आवश्यक होता है, अनुसमर्थन आवश्यक होता है। इसका मतलब समझेगा, देखिए आप जानते हैं बिल होते हैं, एक धन विधेयक होता है, एक विधि विधेयक होता है, एक साधारण विधेयक होता है और एक ऐसा विधेयक होता है जिसे हम भारतीय संविधान संशोधन विधेयक कहते हैं। तो इसको पास करवाने में भी जो विधानमंडल की जो विधान सभाएं होती है ना, उसकी आवश्यकता की भी जरूरत पड़ती है। ठीक है, चलिए ये सारी चीज़ें I hope आपको समझ में आ गई होगी और डिटेल में समझेंगे आगे वाली वीडियोस में, जहां पर विधानसभा और विधान परिषद अलग से पढ़ाऊंगी, एमसीक्यूज भी कवर करवाऊंगी। Thank you.